दोस्तों जैसा कि देख पा रहे हैं मारुति सुजुकी की swift है, 2014 का मॉडल है, पेट्रोल कार है। गाड़ी अभी चालू पोजीशन में है जैसा कि देख पा रहे हैं। और इसका ब्लोअर हमने चालू रखा है और हीटर चालू रखा है। जैसा कि देख पा रहे हैं हीटर हाई पे है और हीटिंग टेम्परेचर आपको दिखा रहा हूँ। जैसा कि देख पा रहे हैं इसमें 51 तक आ चुका है, लेकिन हम जब इसमें ये वाली वेंट में लगाते हैं तो हीटिंग टेम्परेचर आप देख रहे हैं 49, 48, 47, 46। हीटिंग टेम्परेचर और भी ज्यादा होना चाहिए। यहाँ से हीटर मैं हाई रखा हूँ, हीटिंग टेम्परेचर ज्यादा होना चाहिए और भी कम हो रहा है। कम क्यों हो रहा है ऐसा? क्योंकि इसका जो हीटर कॉइल है ना, एक साइड से कूलेंट का सर्कुलेशन हो पा रहा है और एक साइड से नहीं हो पा रहा है, यानी हीटर कॉइल जाम हो गया। इसके वजह से एक साइड ही यहाँ से इधर ही हीटिंग टेम्परेचर आ रहा है और यहाँ से इधर हीटिंग टेम्परेचर नहीं आ रहा है। तो इसके लिए हम इसका डैशबोर्ड खोलेंगे। डैशबोर्ड खोलने के बाद इसका हीटर कॉइल रिप्लेस करेंगे। तो चलो फिर हम इसका डैशबोर्ड खोलने के लिए स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो चलो फिर हम अपना काम स्टार्ट करेंगे, फिर आगे आपको दिखाऊंगा। डैशबोर्ड खोलने के लिए क्या क्या खोलना पड़ता है लगभग तो आपको मालूम ही होगा। तो सबसे पहले हम कंसोल बॉक्स से ये वाला खोलेंगे। ये वाला खोलने के बाद साइड पैनल, ये साइड पैनल, उसके बाद स्टीयरिंग वगैरह सब खोलता हूँ मैं, फिर आगे आपको दिखाता हूँ क्या क्या खोलना पड़ रहा है। मैं वीडियो के साथ बता दूंगा तो आपको समझने में अच्छा होगा। तो चलो फिर हम अपना काम स्टार्ट करते हैं। ये तो मालूम ही होगा आप कैसे खुलता है नहीं, ये सब फिर खोल के मैं आपको बताता हूँ, फिर आगे आपको समझ में आएगा। चलो फिर खोलना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमने इसका डैशबोर्ड लगभग पूरा सब कुछ खोल दिया है। ये कंसोल बॉक्स, गियर बॉक्स को खोल के पलटी मारा हूँ। ये साइड की जो रॉड रहती है ये वाली पट्टी 12 नंबर का जो दिया रहता है ये खोल दिया हूँ। स्टीयरिंग का जो ये रॉड है ये भी खोल दिया हूँ। यूनिवर्सल जॉइंट जो है वो भी खोल दिया हूँ। उसके बाद ये वाली केबल निकालना पड़ेगा आपको। उसके बाद इतनी सारी सॉकेट निकालना पड़ेगा, ये BCM वाली सॉकेट निकालना पड़ेगा। उसके बाद रही ये साइड के दोनों 12 नंबर खोलना पड़ेगा। और बाकी ये सब फाइबर वगैरह खोल के आप जैसा कि देख पा रहे हैं खोल दिया हूँ मैं। और उसके बाद एक मीटर क्लस्टर मीटर के अंदर यहाँ जो देख रहे हैं ये वाली 12 नंबर खोलना पड़ेगा, क्योंकि इसको बाहर से दिया हुआ नहीं रहता है। कॉल पैनल ना खोलेंगे तो भी खुल जाएगा, डैशबोर्ड ऊपर का बाहर आ जाएगा। और इस साइड भी सेम प्रोसेस है, ये देख पा रहे हैं आप ये वाली। और अपने को ये वाली एक सॉकेट निकालना पड़ेगा और ये वाली सॉकेट मैं निकाला नहीं हूँ, निकाल दूंगा इसको। और साइड के 12 नंबर और ये वाली सॉकेट। बाकी सब हमारा डैशबोर्ड खुल चुका है। अब हमें इसको पलटी मारना है। पलटी मार के फिर मैं आपको दिखाता हूँ। चलो फिर मैं पलटी मारता हूँ और आपको फिर आगे दिखाता हूँ। हेलो दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं मैंने डैशबोर्ड पूरा पलटी मार दिया है। और हमारा ये रही control panel, control unit, AC control unit. बाहर से हमने सब कुछ खोल दिया है, सिर्फ अंदर का दो खोलना बाकी है, एक ये और एक इस साइड है।
जैसा कि देख पा रहे हैं ये वाली, ये खोलने के बाद मेरा पूरा कंट्रोल यूनिट जो है, क्लाइमेट कंट्रोल यूनिट बाहर आ जाएगा। और मैं बाहर आपको दिखा देता हूँ मैंने क्या क्या खोल रखा है। तो चलो बाहर खोल दिखा देता हूँ आपको। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने कॉल पैनल खोल दिया है, क्योंकि ऊपर के जो नट रहते हैं ना, ये वाली नट रहती है, एक ये वाली और एक उधर रहती है, तीन नट रहती है। इसको खोलने के लिए मैं खोला है। और हीटर का पाइप जो देख रहे हैं आप, ये हीटर कॉइल का दोनों पाइप निकाल दिया हूँ और कूलिंग कॉइल का भी निकाल दिया हूँ, एक्सपेंशन वाल के पास का जॉइंट। और ये वाली नट रही, तीन, दो नीचे रहता है और तीन ऊपर रहता है, जो कि मैंने सब खोल दिया। अब मेरा कंट्रोल यूनिट बाहर आ जाएगा। चलो अंदर बाहर लेके दिखा देता हूँ मैं आपको। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैं बाहर दोनों नट खोल दिया है और अब मेरा ये बाहर आ जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं बाहर आ चुका है मेरा सब। अब चलो हम इसको बाहर लेते हैं, बाहर लेकर के फिर मैं आपको दिखाता हूँ आगे। पा रहे हैं हीटर कॉइल है ये वाली, हम इसको निकाल देते हैं। और नई वाली हीटर कॉइल यहाँ है, इसका प्राइस भी लिखा हुआ है 2255 रुपये है। और देख भी लीजिए आप, ये रही हीटर कॉइल, इसमें हम रिप्लेस करेंगे इसका, इसको निकाल देते हैं हम। निकाल के फिर हम इसको फिटिंग करके फिर आपको दिखा देता हूँ। ज़्यादा कुछ खोलने की ज़रूरत नहीं है, ये बस देख रहे हैं आप, यही यहीं से खोलना पड़ेगा, सिर्फ ये वाली पट्टी खोलना पड़ेगा, उसके बाद निकल जाएगा। फिर हम इसको फिटिंग कर देते हैं, फिर आपको आगे दिखाता हूँ। और इसका इवापोरेटर कॉइल क्लीन है, हमको खोलने की ज़रूरत नहीं है। तो चलो फिर निकाल के फिर आपको आगे दिखाता हूँ। आप देख पा रहे हैं हमने फाइनली फिट कर दिया है। और ये हीटर कॉइल जाम हो चुका था, यानी ये लाइन से जो फिन्स देख रहे हैं ना, ये आधा ही सर्कुलेशन हो पा रहा है, यानी कूलेंट इधर से जा रहा था ऐसे करके, इधर से वापस निकल जा रहा था, इधर नहीं पहुंच पा रहा था। इसकी वजह से इस साइड हीटर टेम्परेचर नहीं आ रहा था। आप जैसा कि देख पा रहे हैं सड़ने को भी आ गया और एक तो सड़ ही चुका है, इसकी वजह से ऐसा प्रॉब्लम हो रहा था। तो चलो अब हम इसको फिटिंग कर देते हैं, फिटिंग करके फिर मैं आपको आगे दिखाता हूँ। तो हेलो दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं मैंने फाइनली कंट्रोल यूनिट को बैठा दिया। और ये वाला जो देख रहे हैं आप, मैंने इसमें एमसील डाल दिया है क्योंकि यहाँ से लीक हो रहा था, इसकी वजह से एमसील डाल दिया हूँ। तो मेरा फाइनली बाहर भी फिट हो गया और अंदर का भी ये फिट हो गया। तो चलो अब हम इसका डैशबोर्ड डाल देते हैं, फिर आगे आपको दिखाऊंगा। बाहर भी अपना सब बोल्ट फिट हो चुका है, जैसा कि देख पा रहे हैं एक्सपेंशन वाल फिट कर दिया हूँ, हीटर कॉइल का पाइप सब लगा दिया हूँ, सब फिट हो चुका है। सिर्फ कॉल पैनल लगाना बाकी रह गया मेरा। तो ये सब लगा के फिटिंग करके फिर मैं आगे आपको दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने डैशबोर्ड डाल दिया है और बाकी सब गियर बॉक्स वगैरह भी इसमें डाल दिया हूँ। और बाकी सब देख पा रहे हैं आप, सब फिटिंग करके मैं फिटिंग करके सब आपको फिर फाइनली दिखाता हूँ। तो चलो हम फिटिंग कर लेते हैं, फिर आपको दिखाता हूँ। हेलो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमने फाइनली गाड़ी को फिट कर चुका है। डैशबोर्ड जो भी खोला था सब फिटिंग कर दिया हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब हम इसको गाड़ी को चालू करने जा रहे हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं गाड़ी को चालू कर रहा हूँ, गाड़ी चालू हो चुकी है। अब मैं सबसे पहले AC चालू करके AC का कूलिंग दिखा देता हूँ आपको। देख पा रहे हैं कूलिंग टेम्परेचर 23 डिग्री सेंटीग्रेड है। AC अभी हमने चालू है, सब लोड वगैरह चालू रखा हूँ। और आप देख पा रहे हैं धीरे धीरे डाउन होगा, डाउन हो रहा है टेम्परेचर। तो थोड़ी देर होल्ड करता हूँ वीडियो और देखता हूँ कूलिंग टेम्परेचर कितना तक जा रहा है। जैसा कि देख पा रहे हैं कूलिंग टेम्परेचर आप 8 9.8 ट्रिप मार दिया है कंप्रेसर अभी। देख रहे हैं ड्रॉप हो रहा है टेम्परेचर 9.8, 9.7, 9.1, 8.8, लगभग 7 तक जाएगा इसका कूलिंग टेम्परेचर। जैसा कि देख पा रहे हैं 7 तक आ चुका है। अब हम इसका हीटर हाई पे करता हूँ, मैं इसका हीटर हाई पे कर रहा हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और हीटिंग टेम्परेचर AC off कर देता हूँ, या चालू भी रखेंगे तो प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमको हीटर चेक करने का है, हीटर का टेम्परेचर चेक करने का है। तो AC चालू रख के भी आप चेक करेंगे तो कर सकते हैं। तो जैसा कि देख पा रहे हैं 30 पे आ चुका है, ये वाली वेंट में 30 पे आ चुका है, 39, 40। AC चालू रखा है हमने अभी, AC पे भी इतना टेम्परेचर आ रहा है, आना ही चाहिए, तभी आपका हीटर सही चलेगा, हीटर कॉइल बराबर है और हीटिंग टेम्परेचर भी प्रॉपर आएगा। तो जैसा कि देख रहे हैं 53 पे आ चुका है। तो अब हमको सबसे पहले वो वाली वेंट में चेक करना है, क्योंकि वो वाली वेंट में वो वाली कॉइल में हीटिंग टेम्परेचर दिखा नहीं रहा था, इसकी वजह से हमको सबसे पहले ये वाली वेंट में चेक करना है कि इसमें बरोबर टेम्परेचर आ रहा है क्या नहीं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं 56 पे आ चुका है, 54, 53, 52.8, 51, थर्मामीटर सही कर दे रहा हूं मैं, 48, 49। जैसा कि आप देख पा रहे हैं अभी टेम्परेचर बढ़ रहा है, 50 पे आ चुका अभी, 50 यानी बढ़ रहा है टेम्परेचर, क्योंकि सामने वाले जो वेंट में है ना, सामने वाले वेंट में हीटिंग का जो टेम्परेचर है जल्दी आता है और साइड वाले में थोड़ा टाइम लगता है। आपको हाथ से मैं थर्मामीटर का यूज इस करके इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि आपको दिखने में आएगा कि हाँ इसमें कम हो रहा है, पर आपको हाथ से ही समझ में आ जाएगा टेम्परेचर के किसमें ज़्यादा आ रहा है किसमें कम आ रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? हीटर कॉइल का जैसा कि मैंने आपको दिखा, हीटर कॉइल चेंज करके अभी सब वेंट में इक्वल टेम्परेचर आ रहा है हीटिंग का। तो ये जाम हो जाने के, हीटर कॉइल जाम हो जाने की वजह से ऐसा होता है। तो मैंने आपको दिखाया लाइव करके कि क्या क्या हो रहा है, क्या क्या प्रॉब्लम हो रहा है। और ये सब चीज़ जो है ना मैं सिर्फ आपके लिए ही कर रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए और आपको कोई बेवकूफ़ वगैरह बना ना सके इसके वजह से। तो हेलो दोस्तों, आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.